दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज सत्रह जुलाई के दिन मैं Har Ki pauri में पहुंच चुका हूं। आज कांवड़ यात्रा का चौथा दिन है और यहां पर मालवी घाट में एक बहुत ही सुंदर कांवड़ देखने को मिली, तो आप सभी को दर्शन कराते हैं और जो लोग यहां पर कांवड़ लेकर आए हैं उनसे भी मिलाएंगे। सबसे पहले यहां पर भगवान भोलेनाथ के आप दर्शन कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर कांवड़ है और पिछले चार दिनों से जब से कांवड़ यात्रा शुरू हुई है, अगर उनमें जो मैंने कांवड़ देखी है उनमें सबसे सुंदर यही कांवड़ हमें लगी है। तो अब तक की कह सकते हैं सबसे सुंदर कांवड़ इस समय आप सभी देख रहे हैं। और ये जो कांवड़ है कहाँ से आई हुई है, कौन लेके आया है, आप सभी को उनसे मिलाते हैं और जानते हैं इनके बारे में। हर हर बोले, जय भोले की। क्या नाम है भाई साहब आपका?
राहुल भारद्वाज।
जी राहुल जी, थोड़ा सा तेज बोलना होगा, थोड़ा शोर बहुत हो रहा है।
राहुल भारद्वाज। राहुल भारद्वाज।
ये कांवड़ आप लेकर आए हैं?
यस ब्रो।
अच्छा अच्छा, कितने लोगों की टीम है आपकी? है चार बंदे हैं टोटल।
हमारे चार बंदे हैं जी पूरे। टोटल हम चार बंदे ही हैं।
कितना समय लगा इस कांवड़ तैयार करने में?
हमारा लगा भाई तीन दिन।
तीन दिन लगे भाई।
अच्छा, तीन दिन में इतनी सुंदर और अच्छी कांवड़ आपने तैयार कर ली, ये तो बहुत ही अच्छी बात है।
हाँ जी ब्रो।
काफ़ी बड़ी कांवड़ है और इसमें क्या क्या लगाया है आपने इस कांवड़ को तैयार करने में? क्या क्या, कौन कौन सा मेटल इसमें लगा है, कौन सी क्या?
मेटल भाई इसमें जो स्टैंड तो इसका वो लोहे का।
स्टैंड लोहे का है।
हाँ, जो साइड में लगी है यो ये बांस की अपनी।
अच्छा, बांस की है, ठीक है।
हाँ, और जो
वैसे डेकोरेशन आप देख ही रहे हो।
वैसे ये वो जो डेकोरेशन का सामान है वो ही जैसे बेचते हैं उनसे लिया है डेकोरेशन का सामान।
अच्छा देखो, तो तीन दिन में इतनी बड़ी कांवड़ कैसे, कितने घंटे डेली काम करते थे कांवड़ पर?
चौबीस घंटे की है बोले।
अच्छा, चौबीस घंटे काम किया है।
चौबीस घंटे में तैयार की है।
अच्छा, चौबीस घंटे में तैयार की है।
चौबीस घंटे लग गए हो गए हमारे।
अच्छा, लगभग कितने रुपए लग गए इस कांवड़ को तैयार करने में?
इसके ना मतलब ये बीस के आसपास लग गए हैं बोले।
अच्छा, बीस हजार रुपए के आसपास लग गए हैं।
ये ऊपर ही लगे, प्लस है।
अच्छा, क्या करते हैं आप लोग?
हम स्टडी करते हैं भाई,
पढ़ाई करते हैं। तो बीस हजार रुपए फिर आपने किससे लिए?
घर वालों ने दिए।
अच्छा, घर वालों ने दिए।
खुद कमाए आधे आधे करके ले
अच्छा, तो आप पढ़ाई करते हो, फिर कैसे आपने कमाया?
ये छुट्टी पड़ी थी, छुट्टियों में कमाए हैं, वो इकट्ठे कर रखे थे हमने।
अच्छा, इकट्ठे कर रखे थे। जो पॉकेट मनी मिलती थी उसको इकट्ठा किया आपने? पॉकेट मनी जो मिलती थी उसको इकट्ठा किया आपने। तो दोस्तों देख सकते हैं ये युवा बालक हैं और कम एज के लग रहे हैं और इन्होंने काफ़ी बड़ी कांवड़ तैयार की है और सुंदर कांवड़। और इन्होंने बताया कि पॉकेट मनी जो इनको मिलती थी घर से उसको जोड़ जोड़ के ये कांवड़ इन्होंने तैयार की है। एज कितनी क्या है आपकी, कौन कौन सी? आपकी अट्ठारह साल है।
अठारह, इसकी अठारह, उसकी
अच्छा, आप मतलब इस चार लोगों के ग्रुप में आपकी जो एज है वो बीस साल है, बाकी तीनों की अठारह एज है। अच्छा, ये बड़ा भाई है आपका।
भाई हम चारों भाई हैं,
अच्छा, चारों भाई हो, ये बहुत अच्छी बात है। तो फिर अठारह अठारह कैसे हो गई चारों?
ताऊ चाचे के
अच्छा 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 अच्छा, चलो ये अच्छी बात है।
एक परिवार से हैं।
ताऊ चाचा मतलब एक परिवार के ही हैं, बहुत अच्छी बात है। और अब यहाँ से कितने किलोमीटर है आपका?
तीन सौ किलोमीटर
दो सौ पचासी किलोमीटर है।
दो सौ पचासी किलोमीटर पैदल यात्रा करेंगे।
पचासी।
तो इस कावड़ को ले जाने में चार आदमी चाहिए होगा, चारों लोग एक साथ। कितने किलोमीटर चलने का प्लान है कि पर डे कितने?
पचास प्लस।
अच्छा, पचास किलोमीटर प्लस चलने का प्लान है आपका। कावड़ में कितना वजन है लगभग?
इसमें लगभग वजन होगा, अभी इसमें जल नहीं टेका, जल टेकने के बाद इसका हो जाएगा
बीस से तीस के बीच में है। अभी जल नहीं टिका बोले,
नहीं, जल के साथ कितने किलो हो जाएगा लगभग?
ये हो जाएगा चालीस चालीस।
पैंतालीस पचास
अच्छा अच्छा, चालीस पैंतालीस किलो के आसपास हो जाएगा।
पच्चीस लीटर जल है वो।
अच्छा, बत्तीस लीटर जल है। तो ये एक लोग ले जाएंगे बारी बारी से।
नहीं नहीं नहीं, अकेला उठाएगा ये बोला, ये बोला है
बाहुबली
बाहुबली हैं, बाहुबली तो शिवलिंग लेके आए थे गंगा जल के पास, और आप क्या, आप गंगा जल लेके जाओगे शिवलिंग के पास? तो कहाँ जलाभिषेक करोगे आप?
हमारे साथ ही जाएगा बोले।
जी, कैथल जिला में।
किलोमीटर।
आ, मंदिर कौन सा है जो? अच्छा अच्छा, प्राचीन मंदिर है क्या काफी? अच्छा अच्छा, तो आप इनका साथ देंगे। अच्छा अच्छा अच्छा, आपकी अलग कांवड़ है।
बोले साथ में ही है वो,
ये हमारी पूरी टीम है, ये हमारी टीम है पूरी।
ये हमारी टीम है।
तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही सुंदर दृश्य इस समय आप देख रहे हैं। Haridwar के Har Ki pauri से मालवी घाट से इस समय एक सुंदर कांवड़ आप देख रहे हैं, और जिस कांवड़ को तैयार किया है अठारह अठारह साल के ये युवा बालक आपको देखने को मिल रहे हैं। तो एक बार जयकारे लगा दो,
बोलो शंकर भगवान की।
जय जय बोले की। दोस्तों आइए एक बार मैं चारों तरफ से आपको सुंदर कांवड़ के दर्शन कराता हूँ।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर भोले नमः शिवाय। गंगाधराय शिव गंगाधराय, हर हर भोले नमः शिवाय,
दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आप सभी को कांवड़ अच्छी लगी है तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें और वीडियो को आगे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। अगर आप इसी तरह लगातार Haridwar ऋषिकेश से मां गंगे के दर्शन करना चाहते हैं, ऐसे ही सुंदर सुंदर कांवड़ यात्रा को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। आप सभी अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय गंगे माता, हर हर महादेव, जय गंगे माता।
हर हर भोले नमः शिवाय। जटाधराय शिव जटाधराय हर हर भोले।